Hello students, students today we will discuss the remaining part of political parties. So students, we start the video. Students, we start from the function of political parties. Students, एक चीज़ हम आपसे डिस्कस करना चाहते हैं, हम ये कहना चाहते हैं जैसे हम लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करते हैं आपको कोई भी चीज़, तो इसका सीधा सा मतलब यही है कि आप कहीं पर भी हो, रास्ते में हो, कहीं आप सब कहीं पर गए हो घूमने के लिए, किसी फंक्शन में हो और आपके लिए पढ़ना बहुत ज़रूरी है उस समय, तो बस आप हमारे चैनल को ओपन कीजिए। आपके लिए बुक की कोई नीड नहीं है, क्योंकि बुक की हर एक लाइन को हमने इस, इस वीडियो में एक्सप्लेन किया है। मीन्स आपको बुक ले जाने की कोई नीड नहीं है यहाँ पर लाइन बाय लाइन। दूसरी बात, जो N C E R T है वो यही करती है कि वो बुक के बीच से या लाइन के बीच से या पैराग्राफ के बीच से ही क्वेश्चन बनाती है। मीन्स अंततः हमको बुक पढ़ना ही पड़ता है, हम चाहे जितना उससे अपना पीछा छुड़ाएं, तो क्यों ना हम बुक ही पढ़ें। इसलिए हमने सोचा कि हम एक एनिमेटेड वीडियो बनाने से ज़्यादा अच्छा है कि अगर हम बच्चों को लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन कर दे रहे हैं तो उनके हित में ही होगा। चलिए टाइम ना ज़्यादा लेते हुए हम आपको स्टार्ट करते हैं about this video. So students, कल हमने देखा about the political parties. Political parties के थ्री मेन पार्ट होते हैं। The first is the leaders, second is the active members and third is the followers. We start from the function. What political What does a political party do? Basically, political parties fill political offices and exercise political powers. Political party क्या करती हैं? साधारणतः अगर देखा जाए तो political party राजनीतिक offices and exercise political powers. वो political parties जो होती हैं वो राजनीतिक गतिविधियां करती हैं, राजनीतिक गतिविधियों की शक्ति का प्रदर्शन करती हैं, मीन्स चलाती हैं देश को। Parties do so by performing a series of function. पार्टियां कुछ फंक्शन करती हैं जो कि एक सीरीज में दिया गया है या नीचे लिखा गया है। आइए हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या क्या फंक्शन के हैं। स्टूडेंट्स, हम जो चीज़ बताएंगे उसको आप हाईलाइट कर लीजिएगा, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स हैं वो। Parties contest election. In most democracy elections are fought mainly. यहाँ पर मेन चीज़ क्या है, पार्टीज कंटेस्ट इलेक्शन। बस फर्स्ट पॉइंट आपका होगा। अगर एग्जाम में आता है write the functions of political parties, अगर थ्री नंबर में आता है तो बेटा आपको थ्री फंक्शंस तो कम से कम लिखने पड़ेंगे। फाइव मार्क्स में आता है तो अप्रोक्स कम से कम फाइव मार्क्स तो आपको लिखना पड़ेगा और एक्सप्लेन भी करना पड़ता है इसको। तो now the first is the parties contest election. अब अगर आप ध्यान दीजिए बेटा, तो हमारे देश में अगर political parties ना होती तो इलेक्शन क्यों होता है, इलेक्शन ही ना होता। लेकिन सभी पार्टियां उसमें पार्टिसिपेट करती हैं इलेक्शन में और वहाँ इलेक्शन होता है, जो पार्टी विन करती है वही गवर्नमेंट को फॉर्म करती है।
Among the candidates put up the political parties, parties select their candidates. ये इंपॉर्टेंट लाइन है आपके लिए। डिफरेंट वे political party जो होती है अपने कैंडिडेट को सिलेक्ट करती हैं। आपने देखा होगा कांग्रेस है, बीजेपी है, सपा है, बसपा है, जो भी कुछ पार्टियां, जितनी भी पार्टियां आपके यहाँ हैं, वो क्या करती हैं, अपने कैंडिडेट को टिकट देती हैं कि भाई ये चुनाव में इस बार यहाँ से स्टैंड करेंगे। In some countries such as the USA, members are supporters of a party choose its candidate. अगर यूएसए देखा जाए, जैसे कुछ देश हैं जहाँ पर कुछ डिफरेंट टाइप का होता है, तो members and supporters of a party choose its candidate. तो अपने यहाँ क्या होता है, पार्टियाँ कैंडिडेट को सिलेक्ट करती हैं, बट यूएसए में क्या होता है कि वहाँ पर उसके जो पार्टी के मेंबर हैं वो लोग और उसके जो सपोर्टर हैं वो बताते हैं कि हाँ ये व्यक्ति ठीक है, आप इसको चुनाव में स्टैंड कीजिए। जैसे प्रेजेंट टाइम में डोनाल्ड ट्रंप, रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी, वहाँ पे दो पार्टियाँ हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप जब आए चुनाव में पार्टिसिपेट किए तो उनके वहाँ के खुद के कैंडिडेट, मतलब उनकी पार्टी ने उनको नहीं चुना, बल्कि वहाँ के सपोर्टर ने उनको चुना कि हाँ भाई ये बेस्ट कैंडिडेट बनेंगे, इनको आप इलेक्शन में लड़ाइए। Now more and more countries are following this method. बहुत सारी कंट्रीज इस मेथड को फॉलो करती हैं। मीन्स कौन से मेथड बेटा, जिसमें कि सपोर्टर और मेंबर्स किसी भी कैंडिडेट का इलेक्ट करते हैं, चुनाव करते हैं। In other country like India, top party leaders choose candidate for the contesting election. लेकिन जैसे इंडिया है तो यहाँ पे जो टॉप पार्टी लीडर होते हैं वही कैंडिडेट का चुनाव करते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग डिमांड करते हैं कि हमको इस पार्टी से इलेक्शन लड़ना है, लेकिन बट होता क्या है कि लास्ट में जो टॉप पार्टी लीडर जिसको देता है टिकट वही टिकट पाता है और कोई टिकट नहीं पाता है। भले ही इसको जनता क्यों ना डिसलाइक करती हो, उससे उनको मतलब नहीं है, ठीक है ना। तो पहली बात यहाँ पर क्या हो गया बेटा, political party contest election. Now the second is a parties put forward different policies and programs and the voters choose from them. आप यहाँ से यहाँ तक अंडरलाइन कीजिए, parties put up forward different policies and programs. Political पार्टियाँ जो होती हैं बेटा वो पॉलिसीज और प्रोग्राम को लेकर के आगे बढ़ती हैं। मीन्स उनकी क्या पॉलिसी होगी, जैसे वो चुनाव जीत जाएंगे, उनकी सरकार बनेगी तो जनता से कुछ प्रॉमिस किए रहते हैं, तो वो कुछ पॉलिसीज अपनी बताते हैं कि हम जीत जाएंगे तो हम गरीबों के लिए आवास फ्री करेंगे, हम बच्चों को लैपटॉप कंप्यूटर देंगे, या जो भी कुछ उनकी योजनाएं रहती है वो अपने लोगों से डिस्कस करते हैं। और प्रोग्राम भी बताते हैं कि हमारा जब जीत जाएंगे तो हमारे क्या-क्या प्रोग्राम होंगे, हम देश को किस तरीके से आगे बढ़ाएंगे।
And the voters choose from them, और वोटर्स उनमें से चूज करते हैं। यहाँ पर चूज करने मतलब यह है कि वोटर क्या चूज करेंगे। सिंपल सी बात यहाँ पर यह है स्टूडेंट्स कि जैसे सभी पॉलिटिकल पार्टियाँ चुनाव के टाइम पर अपने अपने मैनिफेस्टो को दिखाती हैं कि हम इलेक्शन जीत जाएंगे तो ये चीज़ें करेंगे, हम किसानों का कर्ज माफ़ कर देंगे, है ना, हम खाद सस्ती कर देंगे, हम लाइट फ्री कर देंगे, हम बहुत कुछ अपने अपने प्रोग्राम देते हैं। तो हमारी जनता को, हमारे वोटर्स को जो पार्टियों का मैनिफेस्टो ज़्यादा बेस्ट लगता है उनको हम लोग सेलेक्ट करते हैं और उन्हीं को हम वोट देते हैं। Each of us may have different opinions and views on what policies are suitable for the society. अगर हम देखें तो हम जितने भी लोग हैं सबका अपना ओपिनियन है, मत है, विचार हैं और व्यूज हैं कि हम क्या चाहते हैं। तो कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, तो जिन पॉलिटिकल पार्टीज से हमारा विचार मेल खाता है उनको ही हम वोटिंग करते हैं। But no government can handle such a large variety of views. लेकिन कोई भी गवर्नमेंट इस जो लार्ज वैरायटी ऑफ व्यूज है इसको नहीं लेके साथ चल पाती है। स्टूडेंट्स यहाँ पर ये मतलब हुआ कि अगर जैसे देखा जाए तो बहुत सारे लोग होते हैं जिनकी डिमांड होती है कि हमको ये फ्री दिया जाए या हमारे लिए ये व्यवस्था की जाए, ठीक है ना। तो कुछ ही पार्टियां होती हैं जो उनके लिए काम करती हैं और कुछ होती हैं जो अपने अलग के लिए काम करती हैं। अगर मान लीजिए कोई गवर्नमेंट बन गई, कुछ भी हो गया, तो जाहिर सी बात है सबकी डिमांड को फुलफिल नहीं कर पाएगी, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर एक ही डिमांड को फुलफिल करेगी तो दूसरा नाराज़ हो जाएगा। जैसे एक एग्जाम्पल लीजिए आप, मान लीजिए किसी भी इलाके में डैम बनना है, अब उस डैम से क्या होगा कि लाइट मिलेगी और बड़े बड़े इंडस्ट्रीज़ का वर्क होगा, ठीक है ना। अब वो जो डैम जहाँ पे बनना है वहाँ पे बहुत सारे आदिवासी लोग रहते हैं, चूँकि नदियों पर डैम बनाया जाएगा उसके बाद उस वाटर से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाएगी। अब आदिवासियों या फिर ट्राइबल्स का ये उद्देश्य होगा कि यहाँ पर डैम ना बने, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी लॉस होगी, हम लोग इनहेबिटेंट हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर उनको खुश करे सरकार तो कहीं ना कहीं देश के विकास में कुछ ना कुछ बाधा आएगी और फिर इधर इंडस्ट्रियलिस्ट भी वर्क नहीं कर पाएंगे तो देश का जीडीपी गिर जाएगी। अब अगर वो डैम बनाती है तो कहीं ना कहीं उनसे ट्राइबल्स भी नाराज़ हो जाते हैं। तो यहाँ पर कहने मतलब यह है कि सबकी व्यूज को, सबकी चॉइस को एक गवर्नमेंट फुलफिल नहीं कर सकती है। In a democracy a large number of similar opinions have to be grouped together to provide a direction in which the policies can be formulated by the governments. In a democracy, अगर देखा जाए डेमोक्रेसी में large number of similar opinions, बहुत सारे सिमिलर ओपिनियंस मिलते हैं हमको। मीन्स एक व्यक्ति की जो नीड होगी लगभग लगभग वो हर दूसरे तीसरे व्यक्ति में मिल ही जाती है कि हाँ भाई इनकी भी यही नीड है, ठीक है ना। Have to be grouped together to provide a direction in which policies can be formulated. तो मीन्स मीन्स हमको एक ग्रुप मिल जाता है कि इतने लोग सोच रहे हैं देश में कि क्या हो, कैसे हो, तो उनके लिए क्या किया जाता है कि उसी हिसाब से फिर पार्टियां अपना मैनिफेस्टो पेश करती हैं, गवर्नमेंट भी उनके लिए पॉलिसी बनाती है। कुल मिला के कहने का मतलब यह है कि मेजोरिटी की जो डिमांड होती है उसी को सरकार फुलफिल करने के लिए ज़्यादा मीन्स वर्क करती है, क्योंकि उसको पता है कि मेजोरिटी की अगर हम डिमांड को फुलफिल कर देंगे तो हम अगले भी इलेक्शन में हम ही चुनाव जीतेंगे। This is what the parties do, यही काम पार्टियाँ करती हैं। A party reduce a vast multiplicated of opinion into, पार्टियाँ रिड्यूस करती हैं वास्ट मल्टीट्यूड ऑफ ओपिनियंस, जो बहुत सारी ओपिनियंस आती हैं उनको कम करती हैं, मीन्स वो चेक करती हैं कि किन ओपिनियन को हम फुलफिल कर सकते हैं और किस माध्यम से कर सकते हैं। A few basic positions which is supported, means जो कुछ बेसिक पोजीशंस होती है जिनको सपोर्टर्स को फुलफिल कर सकती हैं वही चीज़ें वो चुनती हैं पार्टियां कि हम इन्हीं व्यूज़ को ज़्यादा फुलफिल कर सकते हैं, इन्हीं पे हम ज़्यादा वर्क करेंगे। A government is expected to base its policies on the line taken by the ruling party. A government is expected, जो गवर्नमेंट होती है वो एक्सपेक्ट करती है टू बेस इट्स पॉलिसीज, कि अपनी पॉलिसीज का बेस वो इस तरीके से बनाए on the line taken by the ruling party, कि जिससे रूलिंग पार्टी उसको कर सके। मीन्स गवर्नमेंट जो होती है वही रूलिंग पार्टी होती है और वो इस तरीके से पॉलिसी बनाती है जिससे वो लोगों की डिमांड को फुलफिल कर सके। Now third is parties play a decisive role in making law for a country. पार्टियां देश में कानून बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। जिस स्टूडेंट्स आप इस बात को इस तरह समझिए, जैसे हमारे यहाँ पार्लियामेंट में राज्यसभा और लोकसभा होती है तो उसमें डिफरेंट पार्टीज़ के मेंबर्स इलेक्ट होकर के जाते हैं, ठीक है ना। तो अब जब कोई भी रूल्स पास होता है तो वो पहले अपर हाउस मीन्स राज्यसभा और लोअर हाउस दोनों से पास होता है, फिर उसके बाद हो जाता है किसके पास, प्रेसिडेंट के पास। कभी-कभी यहाँ से पास होकर के यहाँ जाता है, यहाँ पर डिस्कशन होता है, फिर वो प्रेसिडेंट के पास जाता है। तो कहने का मतलब यही है कि पार्टियाँ देश के लिए जो कानून, जो देश में कानून बनाया जाता है उसमें उनकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अब अगर सोचो कि पार्टी ना होती, कोई एक सिंगल पार्टी होती तो वो अपने मनमानी रूल्स बनाती, लेकिन बट यहाँ पर क्या है, अगर मान लीजिए लोकसभा ने कोई नियम पास कर दिया और राज्यसभा को लगता है कि नहीं ये नियम देश के लोगों के हित में नहीं रहेगा, इससे बहुत ज़्यादा देश में वायलेंस हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं उस राज्यसभा मीन्स अपर हाउस उसको रिटर्न कर देगी फिर से और बनेगा नहीं। अगर इन दोनों लोगों से पास हो जाता है तो प्रेसिडेंट उस चीज़ को मना कर देता है। तो कहने का मतलब यही है सीधा सीधा कि पार्टियां देश के कानून निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। Formally laws are debates and pass in the legislature. Law पे डिबेट होता है और फिर लेजिस्लेचर में पास होता है। But since most of the members belong to a party, ज-, लेकिन क्या होता है कि बहुत सारे मेंबर जो किसी पार्टी से बिलोंग करते हैं, they go by the direction of the party leaders. वो अपना खुद का मत नहीं दे पाते हैं, पार्टी लीडर जो उनसे कह देता है उसी पर वो जा कर के वहाँ पर वोटिंग करते हैं और उसी नियम को पास या फिर रुकवा देते हैं, irrespective of their personal opinions, जो कि उनके पर्सनल ओपिनियन के खिलाफ होता है। मीन्स अगर कोई व्यक्ति है, जैसे मान लीजिए कि, अ, लोकसभा से कोई नियम पास हो रहा है जो कि देश के हित में है, बट ऐसी कोई पार्टी जो कि अपोजिशन में हो, उसने अपने मेंबर से कह दिया कि इसके अगेंस्ट आपको वोटिंग करना है। अब उनके कैंडिडेट्स जो हैं वो चाह रहे हैं कि हम इसके सपोर्ट में करें, लेकिन बट क्या करें क्या, वो अपने पार्टी के खिलाफ और अपने लीडर के खिलाफ बोल नहीं सकते हैं, इसलिए कभी-कभी उनका ओपिनियन नहीं होता है, बट वो फिर करना पड़ता है उनको। तो यहाँ पर हमारा थर्ड हो गया making law for a country, ये आप इसको हाईलाइट कर लीजिएगा स्टूडेंट्स। ना fourth, parties form and run the governments, ये आपका फोर्थ, अ, फंक्शन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है। पार्टियाँ फॉर्म करती हैं गवर्नमेंट को और देश को चलाती हैं। देखिए कोई भी गवर्नमेंट बनी है हंड्रेड परसेंट है किसी न किसी पार्टी की होगी। जैसे इन प्रेजेंट टाइम में सेंट्रल में बीजेपी गवर्नमेंट है तो बीजेपी की पार्टी है, इसके पहले कांग्रेस की गवर्नमेंट थी तो कांग्रेस की पार्टी है। मीन्स जो भी पार्टी होती है उन्हीं जो रूलिंग पार्टी होती है वही गवर्नमेंट होती है। तो पार्टियाँ क्या करती हैं बेटा, form and run the government. कभी-कभी ये हो जाता है कि किसी एक सिंगल पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिलती है तो दो या दो से अधिक पार्टियाँ जुड़ करके उसको बनाती हैं, मीन्स गवर्नमेंट फॉर्म करती हैं। As we noted last year, the big policy decisions are taken by political executive that comes from the political parties. Parties recruits leaders, trains them and then take them ministers to run the government in way they want. अगर हम देखें पिछले कई सालों में तो बहुत सारी बड़ी policy decisions are taken by the political executive. हमारे लोगों के द्वारा, हमारे पॉलिटिकल लीडर्स के द्वारा, जो पार्टियों, जो रूलिंग पार्टी में है या अपोजिशन में है, उनसे बहुत बड़े-बड़े उन्होंने निर्णय लिए हैं। That comes from the political parties, जो किसी न किसी political party से ही आते हैं। आपको बताया ही गया है कि किसी न किसी political party से ही वो आते हैं। तो अब यहाँ पर क्या है, पार्टीज रिक्रूट लीडर्स, लीडर्स की भर्ती करती हैं, मीन्स लीडर को चुनती हैं पार्टियाँ, ट्रेन्स करती हैं और उनको फिर मिनिस्टर बनाती हैं और जिससे वो देश को या गवर्नमेंट को चलाने में सपोर्ट करते हैं। Now next, those parties that lose in the elections play the role of opposition. बिल्कुल, जो पार्टियाँ देश या मीन्स जो गवर्नमेंट को नहीं फॉर्म कर पाती हैं वो अपोजिशन का रोल प्ले करती हैं। तो ये आपका फिफ्थ पॉइंट हो गया। बस आप इतना ही लिखने के बाद बस इसको आप एक्सप्लेन कर दीजिएगा।
To the party in the power by voicing different views and criticising government for its failure or the wrong policy. अब अपोजिशन का काम क्या होता है? वो वॉइसिंग डिफरेंट व्यूज, वो लोगों की जो डिमांड है उनको लोकसभा या राज्यसभा में उठाती हैं, सरकार का ध्यान उधर खींचती हैं। दूसरी बात, क्रिटिसाइजिंग गवर्नमेंट्स, और गवर्नमेंट की आलोचना करती हैं for its failure or the wrong policy. अगर गवर्नमेंट कहीं किसी बात फेल हो जाती है तो उसकी आलोचना करना, बुराई करना या उसको समझाना बुझाना। दूसरी बात, उसकी रॉन्ग पॉलिसी के ऊपर भी वो लोग हस्तक्षेप करते हैं। Now next, parties shape public opinion. आपका नेक्स्ट पॉइंट क्या है? पार्टियाँ पब्लिक ओपिनियन शेप करती हैं। मीन्स पब्लिक का क्या ओपिनियन है, पब्लिक क्या डिमांड करती है। आप देखे होंगे कहीं पर बहुत सारे लोग चले जाते हैं, धरना देते हैं, धरना प्रदर्शन करते हैं, तो वहाँ पर कोई ना कोई पॉलिटिकल लीडर्स पहुँच जाता है और वही लीडर पहुँचता है जो जिसकी कि वहाँ पर गवर्नमेंट नहीं है। अगर मान लीजिए किसी प्रदेश में गवर्नमेंट दूसरे की है तो दूसरी पार्टी के लोग वहाँ पहले पहुँचते हैं। मीन्स वो अपोजिशन होते हैं और वो दिखाना चाहते हैं देखिए गवर्नमेंट यहाँ पर फेल हो गई, हम जनता के साथ में हैं, जनता हमको वोटिंग करे, हम नेक्स्ट जब गवर्नमेंट हमारी बनेगी तो हम आपकी डिमांड को फुलफिल करेंगे। They raise and highlights issue, वो पब्लिक की बातों को उठाते हैं, हाईलाइट करते हैं। Parties have lakhs of the members and active spread all over the country. पार्टियों के पास लाखों मेंबर्स होते हैं जो पूरे देश में फैले होते हैं। Many of the pressures group are the extension of the political parties among different sections of the society. और बहुत सारे प्रेशर ग्रुप होते हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पर प्रेशर ग्रुप का मतलब ये हुआ कि जैसे कुछ समूह समुदाय बनाए जाते हैं किन्हीं लोगों को लेकर के, जैसे आपका आपने देखा होगा कि प्रेशर ग्रुप में आप ले लीजिए हो जाए किसान यूनियन हो गया, मजदूर संघ हो गया, ठीक है ना। तो इन सब में क्या होता है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई व्यक्ति हेड होता है और जो वो किसी न किसी पार्टी से जुड़ा होता है। जैसे एस टी एस सी संघ हो गया, ओ बी सी संघ हो गया, है ना, पिछड़ों के लिए आर, तो ये सारे जो होते हैं प्रेशर ग्रुप होते हैं। ये सब मिल करके क्या करते हैं, गवर्नमेंट प्रेशर बनाते हैं और अपनी डिमांड को फुलफिल कराने के लिए गवर्नमेंट से झुकाते हैं या उनसे कहते हैं कि आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये Democracy है, आपकी मनमानी इसमें नहीं चलेगी। अब अगर वो डिमांड लीगल है तो गवर्नमेंट उसको फुलफिल करती है, अदरवाइज उसको रिफ्यूज कर देती है, ठीक है ना students. Many of the pressure groups are the extension of the political parties among different sections of the society. Parties sometimes also launch movement for the resolution of the problems face by the peoples. और कभी-कभी पार्टियाँ जो जनता फेस करती है उस प्रॉब्लम को, उसको भी सॉल्व करने का प्रयास या उसको लोगों के सामने लाने का प्रयास करती हैं सरकार के सामने। Often opinion in the society crystallize on the lines parties take. और अब अक्सर ये देखा गया है कि जो political parties का जो व्यू होता है वो लगभग लगभग लोगों का ही व्यू होता है। मीन्स political party जो व्यू रखती हैं सरकार के सामने या मीडिया में, वो कहीं ना कहीं जनता का ही व्यू होता है।
Now let's we discuss point number 7. Parties provide peoples access to government machinery and welfare scheme implemented by the government. Parties provide peoples access to government. Students, यहाँ पर ये ध्यान रखना है, ये आपका 7 जो political parties होते हैं ये सरकार के द्वारा जो भी स्कीम या जो भी भलाई के लिए काम चलाए जाते हैं वो गवर्नमेंट, अ, सरकारी मीन्स political parties ही लोगों तक पहुंचाती हैं। For an ordinary citizen it is easy to approach a local party leaders. जैसे कोई साधारण व्यक्ति है तो वो ऊपर तक नहीं जा पाएगा, मीन्स सरकारी या आप समझिए बड़े-बड़े नेता या मंत्री तक नहीं जा सकता है, बट वो क्या करता है, अपने लोकल पार्टी लीडर से मिलता है, देन अ गवर्नमेंट ऑफिसर, उसके बाद गवर्नमेंट ऑफिसर से। मीन्स जो पार्टी लीडर होता है लोकल लेवल पे, जो लोकल लेवल के लोगों को समझाता है, वोट अपने पक्ष में करता है, उनसे अपनी समस्याएँ बताते हैं और वो लोग मिलकर के गवर्नमेंट से या गवर्नमेंट ऑफिसर से मिलकर के उन समस्याओं को दूर करने का प्रयास करते हैं। That is why they feel close to parties. तब होता क्या है कि जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति किसी पार्टी मेंबर के पास गया और उसने उसकी समस्या को सॉल्व कर दिया, तो इस तरीके से वो व्यक्ति उस पार्टी के ज़्यादा नज़दीक आ जाता है कि हाँ भाई, इस पार्टी ने हमारी समस्याओं को सॉल्व किया, सो हम इन्हीं को ही वोटिंग करेंगे। Even when they do not fully trust them, जबकि उन पर पूरा विश्वास नहीं करते, बट उनको ये लगा कि हाँ ये हमारी समस्याओं को सॉल्व कर सकते हैं। पार्टीज हैव टू बी, पार्टियाँ लोगों की रिस्पॉन्सिव और उनकी जिम्मेदार होती हैं उनकी नीड और उनकी डिमांड को फुलफिल करने के लिए। Otherwise people can reject those party in the next election. नहीं तो फिर पार्टियाँ क्या करेंगे, मीन्स लोग क्या करेंगे, उस पार्टी को वोट नहीं देंगे अगले इलेक्शन में। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नेसेसिटी एंड इसके आगे का पार्ट, क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाता है और हमें, हमें लगता है कि आप लोगों को ऊब भी लगती होगी। लेकिन समझिए, आप सच मानिए कि अगर आप हमारा एक भी वीडियो देख लेते हैं तो फिर आपको क्लास में या क्लास जो आपका सब्जेक्ट टीचर होगा अगर ना भी डिफाइन करे तो भी आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। मीन्स आप समझिए, अगर आप मेरा वीडियो कहीं पर भी आप रास्ते में चलते हुए या बस में सफ़र करते हुए कहीं पर भी अगर आप मेरा वीडियो देख ले रहे हैं तो आपको क्लास लेने की कहीं कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप क्लास भी लेते हैं और आपको लगता है कि शायद क्लास में सफिशिएंट मैटर नहीं बताया गया है, so don't worry. Okay students, students मिलते हैं, तब तक अपना आप ध्यान रखिएगा, फिर हम नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Okay bye students.